दोस्तों, अगर आप भी क्विंटन de Kock, deepak hooda और marcus stoinis को खतरनाक बल्लेबाज मानते हो तो अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। दोस्तों, आज कोलकाता के खिलाफ de Kock, Hooda और Stoinis ने अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी से केकेआर की टीम के परखच्चे उड़ा डाले और इस दौरान कितने रन इन्होंने बनाए और कितने छक्के जड़े वो सब तो आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले पूरा वीडियो देखने के बाद आप भी हमें नीचे कमेंट में बताइएगा कि इन तीनों में से आपको किसकी बल्लेबाजी सबसे ज्यादा अच्छी लगी। अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि आज IPL 2022 का तिरपनवां मुकाबला Lucknow Super Giants और Kolkata Knight Riders की टीम के बीच खेला जा रहा है और इस मुकाबले की शुरुआत होती है टॉस के साथ, जहां टॉस जीतने वाली टीम आज के इस मुकाबले में पहले गेंदबाजी करने का फैसला कर दिया। और दोस्तों, टॉस किसी और ने नहीं बल्कि कोलकाता की टीम ने ही जीता था और टॉस जीतने के साथ ही केकेआर की टीम को बड़ी खुशखबरी ये मिल जाती है कि जब Lucknow Super Giants की टीम बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आती है तब उनको पहला ही विकेट कप्तान केएल राहुल के रूप में मिल जाता है, जहां कप्तान केएल राहुल आज के इस मुकाबले में पहले ही ओवर में बिना कोई गेंद खेले ही रन आउट हो जाते हैं। जी हां दोस्तों, उनको क्विंटन de Kock गलती से रन आउट करवा देते हैं और श्रेयस Iyer का बेहतरीन थ्रो केएल राहुल को ले चल बसता है, जिसके चलते यहाँ केएल राहुल को बड़ा झटका तो लग गया, लेकिन यहाँ पर फिर पारी को संभालते हुए नजर आते हैं क्विंटन de Kock और deepak hooda, जहां क्विंटन de Kock और deepak hooda ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। जी हां दोस्तों, आज के इस मुकाबले में क्विंटन de Kock ने कोलकाता के सभी गेंदबाजों की जमकर परीक्षा ली और आज उन्होंने उनतीस गेंदों में ही पचास रन ठोक डाले और अपनी पचास रन की पारी में de Kock ने आज चार चौके और तीन बड़े छक्के लगाए थे और एक सौ बहत्तर के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की थी। हालांकि आठवें ओवर की दूसरी गेंद पर क्विंटन de Kock के रूप में Lucknow Super Giants की टीम को दूसरा बड़ा झटका लगता है और उनको सुनील नरेन शिवम मावी के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। तो वहीं क्विंटन de Kock के आउट होने के बाद फिर मैदान पर उतरते हैं कृणाल पांड्या, जहां deepak hooda और कृणाल पांड्या बेहतरीन साझेदारी करते, उससे पहले ही deepak hooda भी अपना विकेट गंवा बैठे। जी हां दोस्तों, deepak hooda को आंद्रे रसल श्रेयस Iyer के हाथों कैच आउट करवा देते हैं, जहां deepak hooda सत्ताईस गेंदों में मात्र इकतालीस रन ही आज बना पाए और अपनी इकतालीस रन की पारी में उन्होंने चार चौके और दो बड़े छक्के लगाए। हालांकि अगर deepak hooda आज मैदान पर थोड़ी देर और टिक जाते तो शायद Lucknow Super Giants की टीम का स्कोर दो सौ के पार भी जा सकता था। हालांकि ये तीन बड़े झटके Lucknow की टीम को एक सौ सात रन के स्कोर पर लगते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ से फिर पारी को कृणाल पांड्या और आयुष बदोनी ने बखूबी संभाला और दोनों ही बल्लेबाजों ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर कर Lucknow की टीम को पहले तो डेढ़ सौ रन की पार्टनरशिप के ऊपर लेकर गए और फिर उसके बाद दो सौ रन की साझेदारी और उसके बाद फिर दो सौ रन के लक्ष्य की तरफ Lucknow की टीम तेजी से आगे बढ़ी। बाकी आप सब यहाँ पर देख सकते हो कि खबर बोले जाने तक किसने कितने रन बनाए और कौन कितने रनों पर खेल रहा है। बाकी अब आप सभी की क्या राय है इन खिलाड़ियों की बल्लेबाजी प्रदर्शन देखने के बाद और आप इनकी बल्लेबाजी को दस में से कितने नंबर देना चाहोगे, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।